हम परिक्रमा के बारे में जब भी सोचते हैं, हम सबसे पहले ये देखते हैं कि इतनी बड़ी यात्रा है तो वहाँ पे इंतज़ाम कैसा होगा, कहाँ जाना है होगा, कैसा होगा। मतलब घर बैठे बैठे हम ये सब जानना चाहते हैं कि वहाँ क्या हो रहा है। तो हम वहाँ जा क्यों रहे हैं? जब हम आप गूगल पे, आप यूट्यूब पे सर्च करके अगर आप वीडियो देख लेते हो कि हम भालोद जाना चाहते हैं तो भालोद की वीडियो यूट्यूब पे टाइप करी, गूगल पे टाइप करी, लोगों ने अपने अपने अनुभव, अपने एक्सपीरियंस, उनका अपना एक्सपीरियंस उन्होंने लगाया हुआ है, तो आप उसको वहाँ पे देखते हैं वीडियो में, दर्शन करते हैं, कितना अच्छा लगता है। तो आधी इच्छा आप वहीं मार लेते हैं, आप आधी तो खुशी वहीं ले लेते हो परिक्रमा की। इसलिए डाउट रहता है कि जाना है नहीं जाना है। पर मैंने आपको अपने अनुभव से इस वीडियो में बताया है कि हम जहाँ जहाँ जा रहे हैं, आप ये मत देखो कि हम जा रहे हैं, आप ये देखिए कि अब तो हम निकल गए, हम वहाँ जो होगा हम वहीं देखेंगे, यहाँ से नहीं पता करेंगे। आप वीडियोस देखते हो, आपकी इच्छा जागृत होती है और इच्छा जागृत के बाद आप ये उसमें अपना को सेटिस्फाई कर लेते हो कि हमने दर्शन तो कर ही लिए, चाहे यूट्यूब वीडियो से करे हों, चाहे लोगों से व्हाट्सएप पे वीडियोस मांगे जिनके साथ हम संपर्क में हैं, जिनके अनुभव किए हैं, तो हम दर्शन कर लेते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप पे हमारे पास मैसेजेस आ जाते हैं रोज़ नर्मदे हर नर्मदे हर करके, और उस मैसेजेस के थ्रू हम आधी सेटिस्फैक्शन ले लेते हैं कि हमने माँ का नाम तो जप लिया। अब जब नाम जप लिया, अब आपके पास चांस भी है, आप निकल भी सकते हैं, अब आ भी सकते हैं, और आप खुद को, इस शरीर को और इस आत्मा को लेके माँ के समीप पहुँच सकते हैं। तो जो भी आप अनुभव लोगों के देख के, वीडियोस देख के आप अपने मन में जो सोचने लगते हो कि अगर मैं वहाँ बैठा होता तो माँ माँ तुम्हारे घाट पे बैठा हुआ हूँ, ओ हो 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 क्या शांति है। ये शांति आपको बस रियलिटी में लेनी है। ये जो ड्रीम्स हैं आपके, ये जो आपके अंदर भाव प्रकट हो रहे हैं, ये सब आपको बस रियलिटी के साथ मैच करना है। वो होंगे कैसे? जब आप सच में आप उधर होंगे। तो इस परिक्रमा में हम जहाँ जहाँ जा रहे हैं वहाँ पे मैंने आपको बता दिया, जो भी दर्शन करने के स्थान है, जो भी हमारा आवास रहेगा वो नर्मदा घाट पे ही रहेगा। आप गूगल मैप पे भी देख सकते हो कि आप भारत के कितने बड़े एरिया को कवर करोगे।
काफ़ी उत्तेजित हूँ इस उत्तर तट पे चलने के लिए कि कहा जाता है साधु संतों ने और देव ऋषियों ने यहाँ पे तपस्या की थी। कहा जाता है दक्षिण तट जो था वो राक्षसों और असुरों का था, वहाँ पे उन्होंने तपस्या की थी। तो देखते हैं आगे हमारे लिए देवी देवताओं ने क्या रखा हुआ है यहाँ।
आप उत्तर भारत और दक्षिण भारत को अलग कर देने वाली जो सीमा रेखा है वो कोई रेखा नहीं है, वो माँ नर्मदा है। वो नेचुरली है। पूरी दुनिया में दी ओनली रिवर, इकलौती नदी जिसकी परिक्रमा है।
आपको इस बात का गर्व होना चाहिए कि वह आपके समीप है और आपके समीप है तो आप जा तो सकते हैं। जब दुनिया के दूसरे कोने से लोग यहाँ आ सकते हैं तो आप तो बहुत पास में हैं। आप इस परिक्रमा पे आइए। आपको मैंने अपनी वीडियो से जितने भी ज़्यादा मुझसे डाउट्स आ सके लोगों के, मैंने कमेंट्स पे और व्हाट्सएप पे उनका कांटेक्ट, उनका फ़ोन आता था कि कुछ ऐसा है, जो भी उनके डाउट्स होते थे वो सभी मैंने क्लियर अभी तक वीडियो में करते आया हूँ और आगे भी करता रहूँगा। आप बताते रहना, आप अपने डाउट्स पूछते रहना, क्योंकि मैं बिल्कुल मान सकता हूँ कि जिसके साथ आप जा रहे हो उसके साथ एक विश्वास होना चाहिए। तो आप आराम से मुझे डाउट्स पूछ सकते हो और थोड़ा सा आपको अपनी तरफ से ये एक डिसीजन लेना होगा कि क्या आप परिक्रमा में जा रहे हो। अगर हाँ तो आप बुकिंग कीजिए और उसके बाद आप ये भूल जाइए कि मुझे कोई भी चीज़ रोक सकती है। जीवन में ऐसा आपको पुराणों में, आपको माइथोलॉजी की, माइथोलॉजी जो लोग कहते हैं उसमें और हमारे रियलिटी हिस्ट्री में ये सबके साथ होता है। और यही बात रामायण में, महाभारत में, हर एक कहानी में बताई गई है कि जब भी आप अपनी किसी चीज़ को जो पाना चाहते हैं उसके जब सबसे समीप पहुंच जाते हैं, उसी टाइम जिसे हम पिक्चरों में कहते हैं क्लाइमेक्स, तो आपकी ज़िंदगी का, आपकी लड़ाई का, आपकी जंग का वो क्लाइमेक्स आ गया। तो क्लाइमेक्स पे आपको अभी तक जितना आपने सोचा था कि आप में will power है, आप में इच्छा शक्ति है, अब उसका जो टेस्ट है,
एक दिन में आप पूरा मांडव पहाड़ी क्रॉस कर सकते हैं, बट यहाँ पे प्राचीन मंदिर है, प्राचीन स्थल बहुत हैं। तो इन स्थलों को और मंदिरों को आपको और करीब से जानने के लिए मैं आपको ले चलता हूँ विभिन्न जगहों में।
उसका जो एग्ज़ाम हो रहा है वो आपको पार करना है। जितनी हिम्मत आप में तब थी जब आप 16 साल की उम्र में थे, उसके बाद जितनी हिम्मत आप में अब है, आप 40 के हो, 50 के हो, 60, 70, 80, आप पूरी रेंज देख लो टाइमलाइन में, आप किसी भी उम्र में हो, आप उससे जब जवानी में थे, उससे कम एज में थे, आपको लगता था तब मेरे में ज़्यादा कॉन्फिडेंस था, तब अच्छा मौका भी था, तब मैं कर सकता था। तो अब ये वही वक्त है कि जब आपको वो सारी पावर, वो सारी शक्ति, वो सारी इच्छा शक्ति बराबर करके एक डिसीजन लेना है कि हाँ मैं माँ आ रहा हूँ, परिक्रमा करनी है अपने लिए, खुद के लिए। इस पूरे जीवन व्यतीत काल में आपने इतनी उम्र बिता दी, आपने कभी भी, लोग कहते हैं ना कि यार हमने अपने साथ टाइम नहीं बिताया, ये 17 से 19 दिन आपका अपना टाइम है। आपके जो भी प्रश्न है, जो भी एक्सपीरियंस है, जो भी आपके दृढ़ निष्ठा है कि हाँ ये करना था, ये नहीं हुआ, ये होना, वो सब परिक्रमा पे आप टेस्ट कीजिए। वो एक ही एक्सपीरियंस आपको पूरी ज़िंदगी का एक्सपीरियंस दे देगा।
जहाँ पे भी हम रुकेंगे वहाँ पे जो भी घाट एरिया है वहाँ पे ही हमारा सुबह शाम दो घंटे का मेडिटेशन, योगा, हवन और बाकी जो अपनी पर्सनल श्रद्धा है वो आप घाट पे ही करेंगे, घाट से अलग नहीं जाएंगे। उसके बाद पूरा दिन है आपके साथ, आप कहीं भी घूम सकते हैं। जितने दर्शन हमारे एरिया पड़ेंगे, जहाँ जहाँ हम दर्शन करने जाएंगे वहाँ अपनी आप टाइम बिताइए, आप जितना टाइम बिताना चाहते हैं। पर वापस शाम को दो घंटे के लिए हम जहाँ पे भी जाएंगे, रुकेंगे, वहाँ पे नर्मदा घाट दो घंटे हम ज़रूर बिताएंगे। जितनी बार आप माँ नर्मदा को देखोगे उतनी ही बार आप उनसे कनेक्टेड रहोगे। जैसी ही आपकी आंखें ओझल होंगी, आपको जो दिखना शुरू होगा आप उसी के बारे में, उसी से रिलेटेड सोचने लगते हो। जैसे कहते हैं ना, जो दिखता है वो बिकता है, तो ये वही होता है। आप अपनी आंखों के सामने जो दिखता है वही बिकता है। आप सिर्फ नर्मदा को रखो, आप जो भी सोचो, आपको देखना, आपके जो जितने भी आपकी सोच है, जो भी आपके भाव प्रकट हो रहे हैं, जो भी बातें समझ आ रही हैं, जो सोच रहे हो आप, वो सारी बातें घूम फिर के वापस नर्मदा पे ही आ जाएंगी। जब जाप घूम घूम के वो पूरी माला घूमती रहेगी, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, तो नर्मदा हर एक बार कहने से ही एक माला के बराबर होता है। सो वो मेडिटेशन आप अपना पर्सनल टाइम यहाँ बताइए। और भी कोई क्वेश्चन है तो आप प्लीज़ कमेंट पे लिखिएगा। वीडियो के साथ साथ मैं बाकी जानकारी भी देता रहूँगा। अब क्योंकि रेगुलर स्टार्टिंग हो गई है, दिन भी कम है, तो मुझे लगता है कोरोना के चक्कर में बहुत फैट हो गया है और इंक्वायरी के चक्कर में मुझे काफ़ी रूटीन अपना चेंज करना पड़ा, क्योंकि इंक्वायरी कभी भी सुबह छः बजे से लेकर रात के बारह एक बजे तक होती थी, क्योंकि आप सभी लोग अपने अपने टाइम पे देखते हैं, तो उसी टाइम पे जो डिसीजन लेना होता है इंक्वायरी वही होता है, और सबको किसी को भी निराश करना मुझे अच्छा नहीं लगता। तो अब उस चक्कर में मैंने अपना थोड़ा सा फिटनेस प्रोग्राम भी ख़राब कर लिया। अब वापस उस पर आएंगे, वो भी चीज़ मैं आपको लाइव आऊँगा सुबह, आपको फिटनेस प्रोग्राम देखेंगे। जो भी लोग नहीं जा पा रहे परिक्रमा में, जो भी घर पे बैठे हुए हैं, वो हमारे साथ परिक्रमा कर सकते हैं। उसके बारे में मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा कि आप कैसे हमारे साथ लाइव वीडियो में जुड़ सकते हैं। आपको फिटनेस प्रोग्राम मेरे साथ फॉलो करना होगा, रोज़ सुबह उठ के जो जो एक्सरसाइज मैं आपको बताऊंगा आपकी एज के हिसाब से मेरे साथ आप रोज़ सुबह करना। एंड जब हम वो परिक्रमा करेंगे तब आप यूट्यूब पे हमारे साथ रोज़ सुबह, दोपहर, शाम तीनों टाइम लाइव पे आके आप हमारे साथ नर्मदा दर्शन करना। हो सकता है आप में इच्छा शक्ति जगे कि आप अगली बार वाहन परिक्रमा में आए या पैदल परिक्रमा में जाएं।
गोल सिर्फ यही है कि माँ नर्मदा पे वापस सबको एक साथ एक अखंड भारत को माँ के पास वापस लेके आना है। जहाँ से हमारी शुरुआत हुई थी, हमें वहाँ से अपने डीएनए के अंदर से अपनी संस्कृति की बात फिल्टर करनी पड़ेगी, साफ करनी पड़ेगी, स्वच्छता करनी पड़ेगी। असली क्या है हमें वो जानना होगा। तो आप जो लोग मेरे साथ जा रहे हैं वो अलग ही एनर्जी है उनमें। दिन भर दिन मैं देख रहा हूँ कि उनकी एनर्जी लेवल बहुत बढ़ रही है। स्टार्टिंग में तो सब एक दूसरे से नर्मदे हर, कैसे हैं आप, कैसे हैं आप। धीरे धीरे अब जब बातें खुल गई हैं, शॉपिंग करने जा रहे हैं, उन्होंने आइटनरी चेंज कर ली, बीच बीच में अपने प्रोग्राम बना लिए। आप देख रहे हो अभी से ही, अभी तक वहाँ पे पहुँचे नहीं है और वहाँ पे कैसा रूटीन रखेंगे, सबके अंदर ही अपने अपने विचार आने लग गए हैं और सब शेयर कर रहे हैं। अब सोचे ये एनर्जी जब वहाँ पहुँचेगी तो कैसा सत्संग होगा। बस इसी एनर्जी के साथ मैं जा रहा हूँ। बुकिंग में आ, क्योंकि अब मुझे हर जगह से लास्ट डेट डेट आ गई है कि कब तक मुझे सारी चीज़ें फाइनल करनी है। एंड ट्वेंटी से ट्वेंटी फिफ्थ ट्वेंटी से ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर तक मैं बुकिंग्स ओपन रख रहा हूँ। अगर आप लोग आना चाहते हैं तो प्लीज़ आइए। और अच्छा लगेगा कि सत्संग में एक ही जिसने नाम नर्मदा का कभी सुना हो, किसी ने पहले कभी जाना हो, सत्संग भी सुना हो, किसी ने गूगल सर्च भी करा हो, तो उसी को अगर हम नर्मदा के पास लेके जाएंगे, वही अंडरस्टैंडिंग, डिबेट, डिस्कशंस, वही टॉपिक रहेगा तो कितना अच्छा रहेगा। वरना बड़े बूढ़े जो हमारे एंसेस्टर्स थे, कभी कोई गलत नहीं कहता अनुभव वाला, वो सही कहते थे कि भैंस के सामने बीन बजाने का फ़ायदा ही नहीं। तो जिन्होंने कभी नर्मदा नदी एज अ नर्मदा रिवर को भी सर्च किया हो और उसके बाद वो परिक्रमा ये सब मतलब उसकी हिस्टोरिक पॉइंट ऑफ व्यू भी देखा हो, तो उसके साथ अगर यात्रा हो तो कितना अच्छा होगा। तो हमारे साथ जितने भी लोग हैं वो सब ऐसे ही जा रहे हैं। मैं चाहता हूं कि आप लोग भी जुड़े मेरे साथ, मेरे साथ मेरे बस में ये डिस्कशन हम 24 घंटे करेंगे। हम माइथोलॉजिकल के कैरेक्टर्स, जो कहानियां थी, हम उन पे बात करेंगे। राम कौन थे, सीता कौन थी, पांचों पांडव कौन थे, कृष्ण कौन थे, ये अवतार क्यों हुए, ये सारी बातें हमारी बस टॉपिक डिस्कशंस हैं। हम ये डिस्कस नहीं करेंगे कि हाँ जी हमने आपके साथ पैकेज ले लिया, कितना अच्छा हुआ, वो हमने देखा जहाँ पे हम गए थे वहाँ बस वाले तो बेचारे वो कर रहे थे, वो बस वाले तो वो, ये बातें करने की नहीं है। ये आप घर आके करना कि जब हम गए थे तब, जब वहाँ पे हैं तो सिर्फ इन्हीं बातों पे, धर्म पे डिस्कशन होना चाहिए, शास्त्रों पे डिस्कशन होना चाहिए, जिससे कि हमें और जो हमें देख रहे हैं वो सभी इस चीज़ को देख सकें कि कितने point of different different views के बाद जो आइडिया निकला है वो है ये। तो अभी भी आप अगर ये डाउट में हैं, ये सोच रहे हैं हिचकिचाहट है, तो हिचकिचाहट मत कीजिए, फ़ोन कीजिए मुझे, मुझसे पूछिए, कोई भी क्वेरी होगी मैं आपकी पूरी करूंगा। एंड उसके बाद आप बुकिंग करके डन करके हमारे साथ परिक्रमा में जुड़ जाइए। और जो भी लोग नहीं जा पा रहे हैं वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और हम आपको लाइव परिक्रमा के दर्शन दिखाएंगे विद हमारे फिटनेस प्रोग्राम के साथ।
सो नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और नेक्स्ट टाइम जब भी आप इंक्वायरी करें, आप हमारे साथ चल रहे हैं ये दृढ़ निष्ठा लेने का। नर्मदे हर।